दोस्तों फिलाल आज हम पहुंचे हैं केदार धाम और केदार धाम में आपको सारा कुछ दिखाऊंगा सारे व्यूज दिखाऊंगा साधिक केदार बाबा के दर्शन कराऊंगा तो सुरू करते हैं आज का वीडियो केदार नात्यात्रा करने के लिए इस वरस आपको गरम कपड़े रेन कोट की बहुत आवश्यकता पढ़ने वाली है तो दोस्तों अपने साथ ये चीजें आवश्य लाएं क्योंकि इस बार सुनो पॉल बहुत जादा है और आगे भी पढ़ने के चांसे बहुत रहेंगे तो इसलिए सुरच्चा के परपस से आप ये चीजें बिस्यस कर अपने साथ रखें दोस्तों आगे बैसे तो केदार नात्यात्रा पिट्टू पालकी या खचर से भी की जाती है परन्तु मैं आपको सजिस्ट करूँगा कि आपके साथ अगर कोई सीनियर पर्ष्टन है तो हादा किलोमेटर पहले ही आपको ड्रॉप करता है दोस्तों यह देख सकते हैं यह है भीम सिलाज जो कि मंदर के जश्ट पीशे रखी हुई है और दोया 13 के आपदा में इसी ने यहां के लोगों की और मंदर की रच्चा कीती दोस्तों कि यह दार घाटी में किस तरह बरफ च्छाई हुई है चारो पाँ तरह पहाणों पर ऊचे पहाणों पर सुनू आप देख सकते हैं साथी मंदर के आसपास भी आपको सुनू मिल जाएगी देखने को दोस्तों रिसेंटले भी कल और परसन तो दो दून से सुनो फॉल नहीं कर आता जिसकी वहिज़र चारो तरह आपको सुनो देखने को मिल जाएगी हर वर्स की तरह इस वर्स भी आपको बावा केदार के दर्शन करने के लिए रेस्टेशन करना अन्यवार है साथ ही दोस्तों यह रेस्टेशन जब आप यात्रा शुरू करेंगे तो एक वार सुन पर पर संट रहता है गोरी कुंड से आप पाल की खचर पिटू या पैदल इस यात्रा को कर सकते हैं पर अगर आपने हेलिकप्टर बुकिंग करा रखी है तो जादा बैट रहेगा क्योंकि यात्रा थोड़ी कठिन है दोस्तों मंदर प्रांगन में पहुंचने के बाद जबकि होटल्स में डॉमेट्री वुकिंग लगवग हजार रुपए के आसपास होती है यह आपकी बारगेनिंग पर भी डिपेंड करता है दोस्तों वहाँ पर आपको खाने पीने की भी सारी सुगदाईं मिल जाएंगी दोस्तों अधिक जानकारी के लिए आप मुझे कमेंट बॉक्स में मैसेज कर सकते हैं साथी वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिलकुल न भूले मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो तब तो के लिए धन्यवाद